Hello friends and dear students, नमस्ते। You are welcome in DSM English learning class. This is Dhanpal sir. आज हम class 12th General English का chapter 7 In the Country का स्टडी करेंगे। इसका राइटर है W. H. Davies। तो हम Poem को स्टार्ट करने से पहले इसकी ग्लोसरी का स्टडी करते हैं। पहले ग्लोसरी देखिए। तो ग्लोसरी के लिए आप क्या करिए कि अपने साथ बुक रखिए और बुक के अंदर जो डिफ़िकल्ट वर्ड जो ग्लोसरी में बताए गए हैं उनको आप पेंसिल से नोट कर लें, जिससे आपको Poem को समझने में आसानी होगी, सरलता होगी और आपको Poem बड़ी अच्छे से समझ में आएगी। ग्लोसरी दिया है स्टूडेंट्स। फर्स्ट बॉक्स में वर्ड है, सेकंड में प्रोनाउंसिएशन, थर्ड में ग्रामर, फोर्थ में मीनिंग इन इंग्लिश और फिफ्थ में मीनिंग इन हिंदी। हम स्पीड से करेंगे ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो। फर्स्ट वर्ड है वुड, इसका प्रोनाउंसिएशन, इसको फोनेटिक सिंबल्स कहते हैं, तो ये हम बाद में स्टडी करेंगे इनका। ग्रामर में इसको नाउन का है, वर्ड वुड वर्ड जो है ये नाउन है, वुड से और फॉरेस्ट इंग्लिश मीनिंग है इनका, और हिंदी जंगल। केयर ये नाउन है, इसका इंग्लिश मीनिंग है वरी और हिंदी है चिंता करना। नेक्स्ट है मसल्स, ये नाउन है, फिजिकल स्ट्रेंथ here word है इसका इंग्लिश में, शारीरिक शक्ति या ताकत। नेक्स्ट वर्ड है हमारा सन्स, सन्स है ना होता, ये वर्ब है एक, अवॉइड्स यानी कि नज़रअंदाज करना, छोड़ देना, उपेक्षा करना, ये इसके मीनिंग हिंदी है। अगला वर्ड देखते हैं हम, wan. Wan looking pale and weak, पीला, कमज़ोर, रुग्ण, ये इसका हिंदी है। रेच्ड, रेच्ड एक एडजेक्टिव है, यानी एक्सट्रीमली बैड और अनप्लीजेंट, यानी कि हतभाग, दीन दुखी, यानी कि बहुत ज़्यादा दरिद्र जिसको कहते हैं वो रेच्ड होता है। अगला है टू फेस, सामना करना, टू रेसिस्ट, विरोध करना या सामना करना। नेक्स्ट वर्ड है कर्स्ड, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, एडजेक्टिव भी कहा, एडजेक्टिव भी यूज किया जाता है इसको। तो सफरिंग फ्रॉम ए कर्स, अभिशप्त होना यानी कि अभिशाप। नेक्स्ट वर्ड है इम्पटी। इम्पटी एडजेक्टिव है, विद नथिंग और पेनीलेस, यानी कि एकदम खाली। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं एडमायर, ये वर्ब है, एडमायर यानी प्रेज, इंग्लिश वर्ड है, इसका मीनिंग है और प्रशंसा करना।
स्टार्व ये भी एक वर्ब है, टू सफ़र फ्रॉम या die of lack of food, यानी कि भोजन के कारण जो है मर जाना या भोजन से मरना, यानी कि भूखे मरना, स्टार्व। माइजरी ये नाउन वर्ड है, ग्रेट सफरिंग गहरा दुख, डीड यानी कि ये नाउन है, वर्क यानी कार्य, चीयरफुलनेस हैप्पीनेस या जॉय यानी कि खुशी या प्रसन्नता। अगला वर्ड है हमारा स्ट्रेस, वर्ब है लुक्स किनली। स्ट्रेस यानी होता है घूरना, यानी कि एक टुक देखते रहना। उल्फिश एडजेक्टिव है, ग्रीडी या वायलेंट लालची या हिंसक। क्रिप्स यानी होता है वर्ब है एक, moves slowly quiet and carefully यानी कि रेंगना। ग्रोन ये नाउन वर्ड है, लॉन्ग या deep sound of pain and annoyance यानी कि गुर्राहट होता है। लास्ट वर्ड है sigh, a long deep breath of sadness यानी कि दुख के मारे गहरी सांस लेना या ठंडी आह भरना, ये वर्ड्स होता है। तो ये हमारे वर्ड्स कंप्लीट हो गए हैं। अब हम लेसन को स्टार्ट करते हैं। लेसन है IN the country, देश में। How do you feel, आप कैसा महसूस करते हैं। When you see the hungry and the homeless, यानी कि आप कैसा महसूस करते हो जब आप भूखे और होमलेस, निराश्रित, घर विहीन लोगों को देखते हो। सेकंड क्वेश्चन जो कवि पूछ रहा है, how do you feel, आप कैसा महसूस करते हो। When you are not in a position to help them, position यानी होता है स्थिति, यानी कि आप कैसा महसूस करते हो जब आप उनकी मदद करने की पोजीशन यानी कि स्थिति में नहीं होते हो, ये कवि प्रश्न कर रहा है। तो इन सब के, इन दोनों क्वेश्चनों का आंसर इस पोएम के अंदर हमको देखने को मिलेंगे। अब इसका में जो पिक्चर दिया हुआ है, पिक्चर भी हमें कुछ ना कुछ संदेश दे रहा है। तो इस पिक्चर में आप देखिए, एक व्यक्ति खड़ा हुआ है और एक, एक हाथ जंगल की तरफ कर रहा है और दूसरा शहर की तरफ। शहर में भी दो कंडीशन से यहाँ पर दिख रही है, इधर ये झोपड़पट्टियाँ हैं, हट्स हैं और गरीब लोग दिख रहे हैं, इधर ये बड़ी बड़ी मल्टियाँ हैं और यहाँ पर जो है अमीर लोग, गाड़ियाँ हैं, अमीर लोग दिख रहे हैं। तो इनमें कंपेयर कर रहा है वो। तो फिर क्या कहता है कवि, देखिए, तो this life is sweetest in this wood, this life is sweetest, यह जीवन मधुरतम है, यह जीवन मधुरतम है, इन दिस वुड, इस जंगल में। I hear no children cry for food, कवि कहता है कि मैं यहाँ पर भोजन के लिए बिलखते हुए, रोते हुए किसी बच्चे को नहीं देखता हूँ। क्राई यानी होता है बिलखना, रोना, चिल्लाना, हियर यानी होता है सुनना।
मैं यहाँ पर भोजन के लिए बिलखते हुए किसी बच्चे की नहीं सुनता हूँ, यानी किसी बच्चे की वो चित्कार नहीं सुनता है कि वो भोजन के लिए रो रहा हो। I see no woman white with care, मैं ऐसी किसी महिला को भी नहीं देखता हूँ जो चिंता में वाइट हो गई। वाइट हो गई यानी कि दुबली पतली हो जाना, चिंता कर करके कमज़ोर हो जाना, ऐसी किसी महिला को भी नहीं देखता है। No man with muscles wasting here, और यहाँ पर किसी पुरुष को भी अपनी मांसपेशियों का वेस्ट करते हुए, यानी कि अपने शारीरिक श्रम का अपव्यय करते हुए भी वो नहीं देखता है, यानी कि मेहनत तो करता है लेकिन उसका फल नहीं मिलता है, ऐसा भी कोई व्यक्ति उसको इस स्वीटेस्ट जंगल में नहीं दिखता है। नो डाउट, निसंदेह, it is a selfish thing, निसंदेह यह एक स्वार्थपन है, स्वार्थ भाव है, सेल्फिश यानी होता है स्वार्थ। To fly from human sufferings, मानव कष्टों से दूर भागना, ह्यूमन यानी मानव, सफरिंग्स यानी होता है दुख कष्ट। No doubt he is a selfish man, निसंदेह वहाँ एक स्वार्थी व्यक्ति है। Who shuns poor creatures sad and vain, यानी कि जो गरीब प्राणी, दुखी और निस्तेज व्यक्तियों से किनारा करता है, सन्स उन्हें अवॉइड करता है। But 'tis a wretched life to face, 'tis a wretched होता है घृणा से भरा हुआ जीवन। But 'tis a wretched life to face, लेकिन ऐसे व्यक्तियों का सामना करना भी ये एक घृणा से भरा हुआ जीवन है। Hunger in almost every place, यानी कि भूख जो है अधिकतर सब जगह है। Cursed with a hand that's empty, यानी कि उन हाथों को भी अभिशप्त है, उन हाथों के लिए अभिशाप है जो खाली है, इम्पटी यानी खाली। When the heart is full to help all man, यानी कि जब कि हृदय या दिल जो है उनकी मदद, उन सब व्यक्तियों की मदद करने के लिए भरा हुआ है। फुल यानी भरा होना, हेल्प मदद करना, ऑल मैन यानी कि उन पुरुषों या मनुष्य की, यानी कि जब हाथ तो खाली है तो ऐसे हाथों को अभिशाप है, जबकि दिल जो है, हृदय जो है, ऐसे व्यक्ति सभी व्यक्तियों की मदद करने के लिए भरा हुआ है। Can I admire the statue great, क्या मैं उस महान प्रतिमा की प्रशंसा कर सकता हूँ? एडमायर यानी होता है प्रशंसा करना, तारीफ करना। When living man starve at its feet, starve यानी होता है भूखे मरना, यानी कि जब उसके चरणों में लोग भूखे मर रहे हो, किसके चरणों में? यानी उस महान स्टेचू के चरणों में, तो क्या उस महान स्टेचू की प्रशंसा करना ठीक रहेगा जब उसके चरणों में लोग भूखे मर रहे हों? Can I admire the parks parks green tree, क्या मैं उन बगीचों के हरे पेड़ों की प्रशंसा कर सकता हूँ? A roof for homeless misery, जब निराश्रित दूर माइजरी दुर्दशाग्रस्त, होमलेस निराश्रित लोगों को छत भी नहीं मिलती हो, यानी कि लोगों को छत नहीं मिल रही है और बगीचों के हरे पेड़ों की प्रशंसा करने को कहता है कवि। तो कैसे कर सकते हैं हम प्रशंसा उनकी? When I can see few men in need, यानी कि जब मुझे कुछ, फ्यू यानी थोड़े से, ज़रूरतमंद, नीड आवश्यकता, ज़रूरतमंद लोग दिखे, I then have power to help by deed, तब मेरे अंदर, देन यानी तब मेरे अंदर अपने कार्य से उनकी मदद करने का सामर्थ्य या शक्ति है। Nor lose my cheerfulness in pity, यानी कि दया उन पर, पीटी यानी होता दया, उन पर तरस या दया खाने में मैं अपनी प्रसन्नता को नहीं खो सकता। चीयरफुलनेस खुशी या प्रसन्नता। Which I must do in every city, जो मुझे हर शहर में करना है। For I then have power to help by deed, यानी कि और तब अपने कार्य के द्वारा उनकी मदद करने का मुझमें सामर्थ्य है, शक्ति है। Nor lose my cheerfulness in pity, तब उन पर तरस या दया खाने में अपनी खुशी को नहीं खो सकता। Which I must do in every city, जो मुझे हर शहर में करना है। For when I am in those great places, क्योंकि जब मैं उन महान स्थानों पर होता हूँ, I see thousand suffering faces, तो मैं हजारों ऐसे दुखी या कष्ट वाले चेहरों को देखता हूँ। Before me stares a wolfish eye, मेरे सामने घूरती है क्रूर आँख। Behind me creeps a groan or sigh, और मेरे पीछे रेंगते, क्रीप यानी होता है रेंगना, रेंगते हैं अंतर्नाद और गहरी ठंडी सांसें। ये राइटर है इसका W H Davies. अब इस पर एक चित्र दिया गया है, ये चित्र भी हमें कुछ संदेश देता है। ये देखिए कवि खड़ा है और बहुत सारे इधर कमज़ोर, गरीब, दुखी लोग उसको नजर आते हैं। अबाउट the Poem, कविता का समरी दिया गया हुआ है। The poem vividly describes the human sufferings in big cities, यानी कि कविता जो है विविडली सजीवतापूर्वक, डिस्क्राइब्स वर्णन करना, ह्यूमन सफरिंग्स मानव कष्टों का या मनुष्य के दुखों का, इन बिग सिटीज़ बड़े शहरों में, यानी कि कविता जो है बड़े शहरों के मनुष्यों के दुखों या कष्टों का सजीवतापूर्वक वर्णन करती है। The groans and plight, गुर्राहटें और दुर्दशा, of hungry, the homeless, the sad and the needy reach the eyes and ears of the poet, यानी कि कवि जो है वो कहता है इसमें, यानी कि भूखे, निराश्रित, दुखी, ज़रूरतमंद या आवश्यकताग्रस्त लोगों की गुर्राहटें और उनकी दुर्दशा जो है वहाँ तक कवि की आंखें और उसके कान पहुँचते हैं।
रीच यानी पहुंचना। The poet wants to help his fellow human beings, कवि जो है अपने साथी मनुष्य के, फेलो ह्यूमन बीइंग्स साथी मानव जाति की मदद करना चाहता है, वांट्स टू हेल्प मदद करना चाहता है, बट हिज ओन पॉवर्टी किंतु उसकी स्वयं की गरीबी, does not let him do so उसे ऐसा नहीं करने देती। द सेंसिटिव पोएट, सेंसिटिव यानी होता है कोमल हृदय वाला, द सेंसिटिव पोएट कोमल हृदय कवि, thus wishes to flee, flee यानी भागना, to some desolate place, desolate place यानी होता है एकांत स्थान, एकांत की जगह, शांत स्थान, ऐसी जगह पर वो भागना चाहता है, एकांत स्थान पर भाग जाना चाहता है। Where he would not encounter such sufferings, यानी कि जहाँ पर उसे इनकाउंटर यानी होता है सामना करना, सच सफरिंग्स यानी कि इस तरह के दुखों का, जहाँ पर वेयर यानी जहाँ, यानी कि जहाँ पर उसे ऐसे दुखों का सामना करने को ना मिले। तो ये हमारी पोएम कंप्लीट हो गई है स्टूडेंट्स। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करिए और नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए, ताकि मैं नए वीडियोस और बनाता रहूं। Thank you for watching the video.